हैलो दोस्तों, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, मैं सोनुक मरपंडित, हाँ तो दोस्तों कैसे अपलोग, देखिए दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले पार टाइम जोब इन हैदराबाद, हैदराबाद में पार टाइम जोब कैसे ले, कहां पे मिलता ह है, कैसे अपलाई करें, क्या इंटरव्यू प्रोसेस क्या होता है, कितने अवर्स काम करना पड़ता है, क्या काम कैसा होता है, वर्त पे वाला होता है, ताकि परिशानी होता है, एक वाल पे बात करना पड़ता है, किस टाइप्स का काम मिलेगा, तो आज हम इस वीडियो में टोटल डिसकस करने वाले हैं दोस्तों देखें तो क्या है कि हमने अल्रेडी बहुत सारे सफ्टेयर ट्रेनिंग इंस्टूट्स पर कोर्स पर जॉब प्लेस्मेंट पर विडियो बना चुका है लेकिन आज की डिटिव में बहुत सार लड़के इसलिए पढ़ सान है ताकि उन से निकल सके घर से ना लेना पड़े दोस्तों देखें तो आज की डिटमी क्या होगे की जॉब का डिमांड बहुत कम हो गया यानी हाईरिंग नहीं चल रहा है ताकि इस लिए लड़के परिसान हैं तो हमने सोचा कि देखें दोस्तों अगर आप परिसान है तो कोई घबरा बताने की बात नहीं हम आज इस वीडियों बताने वाले पारटेंग जॉब के बाड़े में जो कि बहुत एजी एक बाड़ा पर जाईएगा थोरा सा इंटरभ्यू को कोई हाइ लेबल इंटरभ्यओ भी नहीं होगा कोई बड़ा प्रोसेस भी नहीं है कि आपलाई करना पड़ का। call का wait करना पड़ेगा joining के लिए तो interview के लिए this day ऐसे कुछ नहीं करना पड़ेगा एक बार जाएए वहाँ direct interview का direct selection हो जाएगा next day से काम पे लग जाएगा 4 घंटे के है और 5 घंटे या 8 घंटे के भी काम है दोस्तों अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल सोनू सब्ट को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों चलिए दोस्तों हम लोग direct आते हैं अपना पॉइंट पे जॉब क्यों सा है कहां पे करना पड़े गए देखिए दोस्तों अभी कर्डेट में अमीर पेट में सबसे ज्यादा है यानि हाइदराबाद के अमीर पेट जो अमीर पेट एरिया है वो एस्टुडेंटों के लिए फेमास है आपको मालूम होना चाहिए यहाँ पे सारी शॉफ्टेयर ट्रणिंग इंशुट अमीर पेट में ही है सब तो इस शॉफ्टेयर इंजिनियरी के लिए फेमास है लेकिन इस वीडियो में हम बताने वाले जैसे कि आप लोग यहाँ पे देखिए दोस्तों हम एक यहाँ पे इमेज दिखा रहे है कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ देखिये दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहेहेए ज़िए दोस्तों एक क्या है दोस्तों की है कॉल से अन्ट का बात करते हैं क्वालीफिकेशन SAC, Interlevel, B.Tec, B.C.M., B.S.C. यह कोई भी graduate हो, technical हो या non-technical हो सबके लिए qualification है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर देखिए दिया है B.Tec, यहाँ पर qualification दिया है next क्या है blank resume available blank resume available देखिए computer operator देखिए किस types का job करना है एक call center है अगर आप सोच रहे हैं कि call center है तो क्यों हमें call पहीं बात करना पड़ेगा तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तो ऐसा कुछ नहीं देखिए यहाँ पर work type भी दिया गया है call center लिखा है लेकिन यहाँ पर बहुत सारा different work है category है देखिए यहाँ पर work का category दिया गया है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तो आई हम बताते है manufacturing production के line में भी आपको job मिल सकता है उसके बाद टेली caller टेली caller में भी आपको job मिल सकता है दोस्तो computer operator भी लिखा है computer operator में भी job मिल सकता है data entry and marketing इसमें भी आपको job मिल सकता है HR team leader इसमें भी आपको job मिल सकता है जैसे कि आप लोग हमने बताया इतने सारा job का देखिए यहाँ पर आप लोग भी देख सकते हैं यहाँ पर job का type से call center लिखा है लेकिन call center कुछ नहीं होता है यानि different types का job available है आप नीचे उपर देखिए walking interview in Amirpati यहाँ पर देखिए walking interview दिया है यानि आपको जा direct जाना पड़ेगा आपका interview होगा और direct selection ही हो जाएगा दोस्तों next time से आप join ही कर लिजिएगा आईए दोस्तों नीचे mobile number भी दिया गया है अगर आप call करना चाहते हैं इस number पर call कर सकते हैं और वहाँ पर जाकर interview दे सकते हैं अगर आप सोचते हैं कि इसके लिए कोई date निकलेगा interview के लिए तो ऐसा कुछ नहीं आप job चाहिए job job चाहिए तब आप call किजिया और जाइए इस company में आपका interview होगा next day joining हो जाएगा जैसे five six day one week तक training दिया जाता है काम कैसे करना है यहां पर salary का बात किया तो आपको पीएफ भी मिलेगा दोस्तों पीएफ भी मिलेगा salary का बात किया जाए तो यह पार टाइम जॉब यह फूल टाइम जॉब यह तो अगर आप फूल टाइम करते हैं तो इसमें फोटीन चौदा हजार रूपिया मिलेगा दोस्तों अगर आफ जैसे फूल टाइम वर्क करते हैं तो इस्टुडेंटों के लिए बहुत अच्छा option है आप लोग जाकर भी यहां पर एक बार घूम सकते हैं दोस्तों हां तो दोस्तों और आप लोग अल्रेडी देख चुके एक बार और देख लीजे यहां पर मैं किलियर दिखा देना चाहता हूं दोस्तों देखें दोस्तों ह आपको यह जरूर कमेंट में बताएं दोस्तों और आप किस टैप्स के वीडियो चाहते कमेंट में जरूर के नेक्स्ट वीडियों हम उसी पर बनाएंगे चले नेक्स्ट वीडियो के साथ मिल देत अब तक लिए जया हुन्द